तो वहीं मध्य प्रदेश में तो आज शपथ ग्रहण का समारोह होगा ही, साथ ही साथ छत्तीसगढ़ के नवनिर्वाचित सीएम भी आज पद एवं गोपनीयता की शपथ लेंगे। एमपी से पहले भाजपा ने छत्तीसगढ़ के सीएम के नाम पर मोहर लगाई थी। छत्तीसगढ़ के सीएम का नाम रविवार को फाइनल हुआ। छत्तीसगढ़ के आदिवासी नेता विष्णुदेव साय 13 दिसंबर यानी आज नए मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री के शपथ ग्रहण समारोह की तैयारियां जोर शोर से चल रही हैं। आदिवासी समाज के दिग्गज नेता विष्णुदेव साय छत्तीसगढ़ के चौथे मुख्यमंत्री बनने वाले हैं। रायपुर में शपथ ग्रहण समारोह बुधवार को दो बजे आयोजित होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शपथ समारोह में शामिल होंगे। राजधानी रायपुर स्थित साइंस कॉलेज मैदान में शपथ समारोह होगा। इस कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा, कई राज्य के मुख्यमंत्री समेत दिग्गज नेता शामिल हो सकते हैं। इसके लिए तैयारी जोरों पर चल रही है। शपथ ग्रहण समारोह में पीएम मोदी के आने को लेकर पर्याप्त संख्या में पुलिस फोर्स को तैनात किया गया है। इसमें एडीजी स्तर के एक अधिकारी और आईजी स्तर के चार अधिकारियों को तैनात किया गया है। कार्यक्रम के साथ साथ ट्रैफिक व्यवस्था का भी पूरा ध्यान रखा जाएगा। माना जा रहा है कि मुख्यमंत्री के साथ ही दो डिप्टी सीएम समेत मंत्रिमंडल भी शपथ ले सकता है। मंत्रिमंडल को लेकर मंथन चल रहा है। इसका इंतजार प्रदेश की जनता को भी है। हालांकि मंत्रिमंडल के सदस्यों को लेकर मंथन जारी है। समारोह में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष जेपी नड्डा, केंद्रीय मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया, भाजपा प्रदेश प्रभारी ओम माथुर, सह प्रभारी नितिन नवीन समेत दूसरे राज्यों के मुख्यमंत्री भी शामिल होंगे। विष्णुदेव साय को रविवार को विधायक दल की बैठक में छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री के रूप में चुना गया है। मुख्यमंत्री पद के लिए चुने जाने के बाद से उनके समर्थक और भाजपा कार्यकर्ता जश्न मना रहे हैं। वहीं सोमवार को विष्णुदेव साय भगवान श्री राम के दर्शन करने के लिए रायपुर में स्थित राम मंदिर पहुंचे। विष्णुदेव साय ने विधि विधान के साथ श्री राम की पूजा अर्चना की और आशीर्वाद लिया। साय ने भगवान राम के छत्तीसगढ़ की सुख समृद्धि की कामना की। इस दौरान वे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के रायपुर पंडरी स्थित प्रदेश कार्यालय भी पहुंचे और संघ के पदाधिकारियों के साथ उन्होंने मुलाकात की। इसके बाद साय नई दिल्ली के लिए रवाना हो गए। chhattisgarh cm पद पर कई दावेदार थे। इसमें खुद रमन सिंह थे, साथ ही अरुण साव, ओपी चौधरी और रेणुका सिंह के नाम भी शामिल रहे। आदिवासी सीएम के रूप में पूर्व केंद्रीय मंत्री विष्णुदेव साय के नाम साथ ही रेणुका सिंह का नाम भी आगे चल रहा था। बता दें कि छत्तीसगढ़ में सारे कयासों को पलटते हुए बीजेपी ने शानदार जीत हासिल करते हुए चौवन सीटें हासिल की हैं, जबकि कांग्रेस चौंतीस सीटों पर सिमट गई है। विष्णुदेव ने छत्तीसगढ़ की कुनकुरी विधानसभा सीट से चुनाव लड़ा था। इसमें उन्होंने कांग्रेस के यूडी मिंज को हराया। विष्णुदेव को सत्तासी हजार छह सौ चार और उनको बासठ हजार तिरसठ वोट मिले थे। विष्णुदेव छत्तीसगढ़ बीजेपी के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। दो साल अड़सठ दिन तक उन्होंने इस जिम्मेदारी को निभाया है। साथ ही रायपुर सीट से सांसद भी रहे हैं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।